दोस्तों गर आप भी मोहीन अली को एक तावरतोर बलेवाज मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा दोस्तों इंग्लेंड और न्यूजिलेंड के बीच खेले जा रहा है पहले सेमी फाइनल मुकाबले में इंग्लेंड की टीम के विस्फोटक बलेवाज मोहीन अली ने इतना शांदार बलेवाजी का प्रतर्शन करके दिखाया जिसे देखकर तो माहिंदर सिंग धोनी की भी आँखे फटी की फटी रह गई जिसमें इंग्लेंड और न्यूजिलेंड की टीम एक दूसरे से भिरती हुई नजर आ रही है दोस्तों इस मुकाबले में दोनों ही टीम की ओर से भी जबरदस्थ खेल का प्रतर्शन देखने को मिला जिससे देखकर तो ये कहना और भी जादा मुश्किल हो गया था कि आखिर कार कौन सी टीम इस मुकाबले को जीत कर अपने नाम करेगी लेकिन दोस्तों सबसे जादा शानदार अगर किसी ने प्रतर्शन किया है तो वो हैं इंगलेंड के विस्फोटक बल्लेबाज मोहीन अली जिन्होंने जबरदस बल्लेबाजी का प्रदर्शन करके इंगलेंड की टीम को जीत की राप पर ले जाने में एहम युगदान दिया दोस्तों बतादे इस मुकाबले में न्यूजीलेंड के कप्तान कین्विल्यमसन ने टॉस जीत कर पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया लेकिन उनका ये फैसला कुछ हद तक घल्त साबित होता हुआ नजराया क्योंकि इस मुकाबले में उनकी टीम की गेंदबाज पूरी तरीके से इंगलेंड के बल्लेबाजों के सामने हलके पढ़ते हुई नजर आ रहे थे बतादे इस मुकाबले में इंगलेंड की ओर से हर एक बल्लेबाज ने शांदार बल्लेबाजी का प्रदर्शन करके दिखाया जिसमें शुरुआत जौस बटलर से हुई थी जिन्हों ने इस मुकाबले में 24 गेंदों में 29 रनों की पारी खेली वहीं उसके बाद डेविड मिल जिन्हों ने इस मुकाबले का रुख पूरी तरीके से पलट के रख दिया और अपनी खतरनाक बल्लेबाजी के सामने न्यूजी लैंड के गेंदवाजों को घुटने पर ला दिया दोस्तों इस मुकाबले में मोहीन इली ने ये साबित कर दिया है कि वो इस विश्व के सब से शांदार ओल्राउंडर खिलाडियों में से एक हैं क्योंकि उन्होंने अपनी आकरामग बल्लेबाजी से अपने IPL टीम के कप्तान महेंदर सिंग धोनी का अभी दिल काफी जादा खुश किया दोस्तों इस मुकाबले में मोहीन इली ने शांदार 37 गेंदों में 51 रनों की पारी खेली जिसमें तीन जबर्दस चवके और दो गगंचुंबी चखके शामिल थे उनकी इस शांदार बल्लेबाजी की बदावलत ही इंगलेंड की टीम 106 तक पहुंचने में काम्याब रही अगर वो इतनी शांदार बल्लेबाजी का प्रदर्शन ना करते तो शायद इ कोई नेली की इस ताबरतो बल्लेबाजी को 10 में से कितने अंक देना चाहेंगे नीचे कमेंट सेक्षन में कमेंट करके ज़रूर बताएगा और ऐसी खबरों के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे यूट्यूब चैनल को